हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Pharma MCQ में। तो जैसे कि आप लोगों को पता है, उड़ीसा के फार्मासिस्ट के एग्जाम के लिए हमने जो है एमसीक्यूज़ की सीरीज स्टार्ट कर रखी है, जिसमें आ, हम लोग 3000 MCQ जो है एक्सप्लेनेशन के साथ में और जो है सब्जेक्ट वाइज टॉपिक वाइज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, है ना। तो देखिए अभी जो है मैंने आपको जैसा कि टॉपिक बता ही दिया था कि हमारा आज का टॉपिक जो है टैबलेट्स, प्रोसेसिंग ऑफ टैबलेट्स के एमसीक्यूज़ आज हम लोग डिस्कस करेंगे। काफ़ी अच्छा वीडियो रहने वाला है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। टैबलेट्स आपका कंप्लीट, आपने देखिए टैबलेट्स पढ़ तो लिया है, क्योंकि मैंने आपको बता दिया था टॉपिक आज का हमारा टैबलेट्स रहने वाला, तो टैबलेट्स आप लोगों ने पढ़ रखा है, तो आप लोग यहाँ पर आके अपना रिवीजन करिए कि कितना क्या आपको रिटेन है, कितना क्या आपने पढ़ा हुआ है। एमसीक्यूज हैं जो प्रीवियस ईयर्स में पूछे हुए हैं, बहुत से एमसीक्यूज लेके आई हूँ, हंड्रेड प्लस एमसीक्यूज हैं, तो इससे आप अपने आप को एनालाइज कर सकते हैं और जो भी पॉइंट्स आपने नहीं पढ़े या आपको नहीं आते हैं तो आप एक जगह पे उनको नोट डाउन भी कर सकते हैं। ओके, तो काफ़ी अच्छा आप लोगों का रिवीजन होने वाला टैबलेट्स का। ओके, तो जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन थे, जितने भी मुझे मिले, मैंने मतलब बहुत सारे क्वेश्चंस जो है इसमें कलेक्ट करने की कोशिश करी है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। और देखिए इस ये सीरीज़ है, इसमें हम हमारा जो डिप्लोमा का सिलेबस होता है उसके अकॉर्डिंग जो प्रिपरेशंस कर रहे हैं, ठीक है। तो आपके जिस भी एग्जाम में सिलेबस है, जैसे आपका डिप्लोमा का जो एग्जिट एग्जामिनेशन होता है उसमें भी आपका यही सिलेबस आएगा, है ना। और आपके डिफरेंट डिफरेंट जितने भी स्टेट के गवर्नमेंट फार्मासिस्ट के एग्जाम है या फिर सेंटर के गवर्नमेंट फार्मासिस्ट के एग्जाम है, जैसे झारखंड में भी आपकी वैकेंसी आई हुई है तो बच्चे कहते हैं मैम उसके लिए भी सीरीज लाइए। देखिए ये सीरीज आप इसको फॉलो कीजिए, इसमें आपका आपका सेम सिलेबस है। ये डिप्लोमा का सिलेबस हमारा पूरा इंडिया में, मतलब कि ऑल ओवर इंडिया हमारा जो यही सिलेबस फॉलो होता है, है ना, डिप्लोमा डिप्लोमा का स्टैंडर्ड सिलेबस। तो आप इसके अकॉर्डिंग ही प्रिपरेशंस कर सकते हैं आपके आने वाले अपकमिंग गवर्नमेंट फार्मासिस्ट के एग्जाम्स के लिए। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोज होते हैं उनके नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिल सके। और देखना आपके कितने क्वेश्चंस बनते हैं, कितने क्वेश्चंस आपको आते हैं, कितने क्वेश्चंस आपके ठीक होते हैं। ओके, तो ये भी आप लोग देखना इसमें। ओके, देखिए हमारा क्वेश्चन है diluent is added in tablet to. देखिए डाइलुएंट्स जो होते हैं टैबलेट्स में ऐड करते हैं, उनको क्यों ऐड किया जाता है कि हेल्प इन डिसइंटीग्रेशन, वो डिसइंटीग्रेशन में हेल्प करते हैं, increase the bulk of the tablet, tablet का बल्क बढ़ाते हैं, इंक्रीज द स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी को बढ़ाते हैं, या ऑल सारी ही चीज़ें करते हैं। देखिए डाइलुएंट्स जो होते हैं इनको फिलर्स भी कहते हैं। एक बार एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ था, diluents are also known as, तो इनको क्या बोलते हैं, फिलर्स भी बोलते हैं। ओके, डाइलुएंट्स को फिलर्स भी बोला जाता है। तो डाइलुएंट्स ऐड करते हैं किसके लिए, टैबलेट का बल्क बढ़ाने के लिए। ओके, आपका आंसर क्या हो जाएगा, option B, increase the bulk of the tablet. Okay, next commonly use diluent. देखिए बहुत बार क्वेश्चन आया कॉमनली यूज डाइलुएंट कौन सा है, benzoic acid, sponge, gum acacia, lactose. तो कॉमनली जो है, मोस्ट कॉमनली जो यूज किया जाता है एज अ डाइलुएंट वो हमारा क्या होता है, लैक्टोज होता है। ध्यान रखना है आंसर ऑप्शन डी। ओके, जैसे diluent used in tablet formulation is, तो अब आपसे पूछा कौन सा डाइलुएंट टैबलेट की फॉर्मुलेशन में यूज करेंगे। देखिए डाइकैल्शियम फॉस्फेट है, लैक्टोज है, स्टार्च है या ओल। ओके, तो लैक्टोज तो आपने देख लिया मोस्ट कॉमनली यूज होता है, बाकी आपका स्टार्च और डाइकैल्शियम फॉस्फेट भी एज डाइलुएंट यूज किए जाते हैं। तो हमारा आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा ऑल। ओके, नेक्स्ट है in the preparations of tablet powdered medicament are mixed. देखिए टेबलेट को जब प्रिपेयर करते हैं तो उसमें क्या है, पाउडर्ड मेडिकामेंट्स जो होते हैं उनको मिक्स किया जाता है। तो उनको मिक्स क्यों करते हैं? क्या to reduce the total volume, volume को रिड्यूस करने के लिए, टू इंक्रीज एड्जॉर्प्शन, एड्जॉर्प्शन को इंक्रीज करने के लिए, to reduce inter particulate friction, friction जो होता है उसको रिड्यूस करने के लिए, या फिर टू इंक्रीज एडहेसिवनेस, उनका जो एडहेसिवनेस है उसको इंक्रीज करने के लिए। तो जो पाउडर मेडिकामेंट्स को मिक्स किया जाता है वो क्यों किया जाता है? और to increase the adhesiveness. Okay, option D right हो जाएगा। Next, which one is not used as diluent in tablet manufacturing में जो डाइलुएंट नहीं है बताना है। ओके, लैक्टोज डाइलुएंट है, अभी हमने देखा, कैल्शियम सल्फेट दिया है, एमडेक्स दिया है, एक्सप्लोटैब दिया है। ओके, तो आपका जो डाइलुएंट नहीं है वो बताना है। तो एक्सप्लोटैब जो है वो डाइलुएंट नहीं होता, बाकी Emdex, calcium sulphate and lactose ये तीनों आपके डाइलुएंट्स के एग्जांपल्स दिए हुए हैं। ओके, तो नहीं नॉट पूछा हुआ था तो एक्सप्लोटैब जो है ये डाइलुएंट नहीं है। तो एक्सप्लोटैब और एमडेक्स होते क्या हैं? देखिए एमडेक्स जो है, एमडेक्स और सैलूटैब ये दो टर्म आती हैं। तो एमडेक्स और सैलूटैब क्या है, हाइड्रोलाइज्ड स्टार्च होती है जिनको एज ए डाइलुएंट यूज किया जाता है। ओके, तो एमडेक्स और सैलूटैब क्या है, these are hydrolysed starch which are used as diluent. And जो आपका एक्सप्लोटैब दिया था, एक्सप्लोटैब और प्राइमोजेल दो टर्म आती हैं, तो ये एक्सप्लोटैब एंड प्राइमोजेल्स क्या होती है, मॉडिफाइड स्टार्च होती हैं which are used as disintegrants. Okay, तो ध्यान रखना है, Explotab and Primojels are modified starch which are used as disintegrant. Emdex and Celutab hydrolyzed starch which are used as diluent. Okay, next question है ग्रैन्यूल्स आर फॉर्म्ड टू। ठीक है, तो ग्रैन्यूल्स बनाते हैं तो क्यों बनाते हैं? इंक्रीज द बल्क, बल्क को बढ़ाने के लिए, avoid the uneven distribution of drug, increase the activity of the drug या नन। तो ग्रैन्यूल्स फॉर्म किए जाते हैं, क्यों किए जाते हैं? देखिए जो अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन होता है ड्रग का उसको अवॉइड करने के लिए, ताकि जो ड्रग होती है इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो। ओके, इसीलिए ग्रैन्यूल्स की प्रेपरेशन की जाती है। Answer is option B. Next है which one of these ingredient is used as binder. तो इनमें से बाइंडर कौन सा है? लैक्टोज है, स्टार्च पेस्ट है, सेलुलोज है, स्टीयरिक एसिड है। तो हमारा जो बाइंडर होता है वो स्टार्च पेस्ट होता है, ten to twenty percent starch paste जो होता है एज अ बाइंडर यूज किया जाता है। ओके, तो आंसर क्या हो जाएगा? Option B. Next, which of the following filler is used to make bulk of the tablet. Fillers मतलब कि आपके जो होते हैं डाइलुएंट्स, इन्हें ही फिलर्स कहा जाता है, है ना। कह रहे which of the following fillers is used to make bulk of the tablet, तो वही है आपका टैबलेट का बल्क बढ़ाने के लिए अभी हमने क्या देखा था, डाइलुएंट्स, बाइंडर्स, एडहेसिव्स या डिसइंटीग्रेंट्स। तो ये हमारे डाइलुएंट्स हो जाएंगे, वैसे भी डाइलुएंट्स को फिलर्स भी कहते हैं, है ना, बिल्कुल सिंपल है। जैसे in the formulation of tablets acacia is used है, तो अकेशिया का क्या यूज है, बाइंडर्स है, डाइलुएंट है, लुब्रिकेंट है, ग्लाइडेंट है। तो अकेशिया जो है क्या होता है, बाइंडर होता है। ओके, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। जैसे in tablet manufacturing PVP polyvinyl pyrrolidone जो होता है जनरली यूज्ड है, तो पीवीपी का यूज बताना है, ग्लाइडेंट है, डिसइंटीग्रेंट है, बाइंडर है, डाइलुएंट है। तो पीवीपी जो होता है ये आपका क्या होता है, जब बाइंडर यूज किया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है the use of Celutab in tablet manufacturing. तो अभी हमने देखा था सेलुटैब का क्या यूज देखा था, ध्यान याद कीजिए। देखिए डाइल्यूएंट है, एड्सॉर्बेंट है, डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट है या बाइंडिंग एजेंट है। ओके, तो सेलुटैब जो होता है आपका क्या होता है, डाइल्यूएंट होता है, है ना। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए सेलुटैब जो होता है। देखिए एमडेक्स और सेलुटैब दो टर्म बताई थी मैंने आपको। एमडेक्स और सेलुटैब जो आपकी क्या हाइड्रोलाइज्ड स्टार्च होती है which are used as diluent. तो एमडेक्स और सेलुटैब, तो आपको सेलुटैब पूछा हुआ है, तो सेलुटैब क्या है आपका डाइलुएंट होता है। ये क्या है, एक टाइप का हाइड्रोलाइज्ड स्टार्च होता है। Okay, which is used as diluent, तो ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट है colour and gloss on tablet is determined by, ठीक है, तो colour and gloss on the tablet उसको डिटरमाइन करने के लिए क्या यूज करेंगे, reflectance spectrophotometer, micro reflectance photometer, tristimulus calorimetric measurement या ऑल। देखिए तीनों ही चीजें यूज करेंगे, तो आपका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है in tablet manufacturing talc is used as, तो टैल्क का क्या यूज है, ग्लाइडेंट है, लुब्रिकेंट है, प्लास्टिसाइजर्स है या नन। तो टैल्क जो होता है, टैल्क देखिए फाइव परसेंट कंसंट्रेशन इसकी यूज करते हैं और ये जो है एज अ ग्लाइडेंट यूज होता है, मतलब कि फ्लो प्रोमोटर। ग्लाइडेंट्स को क्या बोलते हैं, फ्लो प्रोमोटर्स बोलते हैं। ओके, देखिए ग्लाइडेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार ग्लाइडेंट्स की डेफिनेशन पे बहुत बार क्वेश्चन बना। अभी रिसेंटली जितने भी एग्जाम हुए हैं तो ग्लाइडेंट्स पे क्वेश्चन बना ही बना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, अभी सारे क्वेश्चंस आएंगे इसमें। नेक्स्ट है dash is use to increase the bulk, ठीक है, कह रहे हैं कि बल्क को बढ़ाना है, dash is used is to increase the bulk को बढ़ाने के लिए किसको यूज करेंगे, when the proportion of medicament is very small in quantity, ठीक है, तो मेडिकामेंट जो होता है बहुत कम होता है, तो बल्क को बढ़ाने के लिए अभी मैंने आपको क्या बताया था, ग्लाइडेंट, लुब्रिकेंट, बाइंडर है, डाइलुएंट, तो वही क्वेश्चन है। देखिए थोड़ा सा लैंग्वेज में चेंज किया हुआ है, तो वही बल्क को बढ़ाने के लिए हमारे डाइलुएंट्स यूज होंगे, है ना, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है स्टार्च में भी included in tablet formulation as a, तो स्टार्च का यूज बताना है, डिसइंटीग्रेंट है, डाइलुएंट है, कलरिंग एजेंट है, ओपेसिफाइंग एजेंट है। तो स्टार्च क्या होता है आपका, डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट होता है, है ना, डिसइंटीग्रेंट हो जाएगा ऑप्शन ए।
नेक्स्ट है इस super disintegrant in tablet formulation में सुपर डिसइंटीग्रेंट आपने बताना है। सोडियम स्टार्च ग्लाइकोलेट है, स्टार्च पीवीपी या magnesium aluminium silicate. Super disintegrants जो होता है आपका सोडियम स्टार्च ग्लाइकोलेट होता है। ओके, ऑप्शन ए याद रखना है। Next talc and magnesium stearate are example of. Talc जो है और मैग्नीशियम स्टीयरेट किसकी एग्जाम्पल है? इमल्सिफाइंग एंड सस्पेंडिंग एजेंट्स दिया है, लुब्रिकेंट्स दिया है, डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट्स है, सोलवेंट्स है। तो टैल्क और मैग्नीशियम स्टीयरेट दोनों जो है हमारे लुब्रिकेंट्स हो जाएंगे। ओके, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। Next substance use to impart elegance to tablets are, ऐसे सब्सटेंस जो टैबलेट्स को एलिगेंस इंपार्ट करते हैं, कलरिंग एजेंट है, फ्लेवरिंग एजेंट, स्वीटनिंग एजेंट या एड्सॉर्बेंट। तो एलिगेंस कौन इंपार्ट करेगा? कलरिंग एजेंट है ना, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है function of lubricant in a tablet formulation. तो लुब्रिकेंट आपने देखी, तो लुब्रिकेंट का फंक्शन बताना है, लुब्रिकेंट कैसे काम करेगा। Improving flow properties of granules, reducing punch and die wear, facilitating tablet ejection from the die या ऑल। देखिए सारे ही फंक्शंस हैं आपके लुब्रिकेंट्स के। ओके, तो आपका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ऑल। देखिए नेक्स्ट है which of the following component in tablet are intended to promote flow of granules और powder material by reducing the friction between particles. देखिए एम्स पटना में पूछा हुआ क्वेश्चन है, अभी रिसेंटली जो एग्जाम हुआ था। कह रहे ऐसे कौन से कंपोनेंट होते हैं टैबलेट्स में, क्या कराते हैं, फ्लो ऑफ ग्रैन्यूल्स को प्रमोट करा रहे हैं। ओके, मतलब कि फ्लो प्रमोटर्स पूछे हुए हैं आप लोगों से, या powder material by reducing friction between particles के बीच में फ्रिक्शन को कम करके फ्लो को प्रमोट करा रहे हैं। तो डिसइंटीग्रेंट्स करते हैं, बिल्कुल नहीं करते, एडहेसिव भी नहीं करेंगे, डाइलुएंट्स का भी काम नहीं है, काम किसका है, ग्लाइडेंट्स का, जिन्हें हम फ्लो प्रमोटर्स भी कहते हैं ग्लाइडेंट्स को। तो फ्लो ऑफ ग्रेनुल्स को प्रमोट करेंगे। ओके, तो आपके ग्लाइडेंट्स हो जाएंगे ऑप्शन फोर। नहीं सर लुब्रिकेंट्स, तो लुब्रिकेंट्स क्या करते हैं, इंक्रीज करेंगे विस्कोसिटी को, इंक्रीज करेंगे, रिड्यूस कराएंगे इंटर पार्टिकुलेट फ्रिक्शन को, इंक्रीज करेंगे मोटिलिटी या डिक्रीज करेंगे फ्लूइडिटी। तो लुब्रिकेंट्स क्या करेंगे, रिड्यूस करेंगे किसको, इंटर पार्टिकुलेट फ्रिक्शन को रिड्यूस कराएंगे हमारे लुब्रिकेंट्स। ओके, देखिए लुब्रिकेंट्स क्या कराते हैं, lubricants are the substance that reduce interparticular friction during compression and friction between tablet and die wall during the ejection of the tablet. Tablet का जब इजेक्शन होना होता है तो टैबलेट और डाई वॉल के बीच में फ्रिक्शन को भी कम कराते हैं और क्या करते हैं, कंप्रेशन के दौरान इंटर पर्टिकुलर जो फ्रिक्शन होता है उसको भी कम कराते हैं। तो लुब्रिकेंट्स के एग्जाम्पल्स में हमारा टैल्क भी आ जाएगा, मैग्नीशियम स्टीयरेट आ जाएगा, कैल्शियम स्टीयरेट, ये सब आपके लुब्रिकेंट्स हैं। ओके, नेक्स्ट है substance use to reduce friction during tablet compression. देखिए मैंने अभी आपको बताया ये सब्सटेंस कौन से हैं, मतलब कि रिड्यूस कर रहे हैं friction during tablet compression and facilitate ejection of tablet from die cavity, है ना।
अभी हमने देखा कि सब्सटेंस रिड्यूस करा रहे हैं friction during tablet compression and facilitate करा रहे हैं क्या, ejection of tablet from the die cavity, है ना। तो ये क्या करते हैं, फ्रिक्शन जो होता है उसको कम कर देते, टैबलेट और डाई वॉल का फ्रिक्शन कम करके टैबलेट के इजेक्शन को फैसिलिटेट कराते हैं। तो लुब्रिकेंट, ग्लाइडेंट, एंटी एडहेरेंट या ह्यूमेक्टेंट, तो ये हमारे क्या होते हैं, लुब्रिकेंट होते हैं। ओके, अभी लुब्रिकेंट की डेफिनेशन में हमने देख लिया, ये ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। Next, glidant is used to, glidant किस लिए यूज करते हैं, facilitate flow of granules from hopper to die cavity, prevent adherence of granules to punches, to make shiny tablets या नन। तो ग्लाइडेंट्स हमारे फ्लो प्रोमोटर्स होते हैं, तो क्या करेंगे, ये फैसिलिटेट कराते हैं फ्लो, फ्लो जो ग्रेनुल्स का फ्लो होता है from hopper to die cavity. तो ये हमारे लुब्रिकेंट्स का काम होता है। Lubricants is use to facilitate the flow of granules from hopper to die cavity. Okay, next lubricant is used in tablet for. तो लुब्रिकेंट किस लिए यूज करेंगे, डिसइंटीग्रेशन के लिए, बाइंडिंग के लिए, free flow of granules into machine से नन। तो इनमें से बता दीजिए क्या आंसर होगा। देखिए डिसइंटीग्रेशन के लिए यूज करेंगे, बिल्कुल नहीं करेंगे, बाइंडिंग के लिए नहीं करेंगे, तो free flow of granules from the मतलब कि इनटू द मशीन हो जाएगा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है ग्लाइडेंट्स के बारे में पूछा, तो ग्लाइडेंट्स क्या करेंगे, इंप्रूव करेंगे flow properties of granules, help in mixing, release obstruction या इंप्रूव ऑर्डर ऑफ अ सब्सटेंस। तो ग्लाइडेंट्स क्या करते हैं, फ्लो प्रोमोटर्स होते हैं, तो क्या करेंगे, improve flow properties of granules. Okay, next यही लिखा हुआ है, ग्लाइडेंट्स क्या करते हैं, इंप्रूव करते हैं flow property of granules from hopper to die of the tablet machine. इसमें जैसे टैल का जगह sodium chloride, magnesium stearate, boric acid, starch and calcium stearate. Next है what is a common excipient used in powder medica-, medications to improve flowability and prevent caking. Okay, ये देखिए एम्स में फिर से पूछा हुआ, एम्स पटना में भी पूछा था, अब एम्स भुवनेश्वर में भी इस टाइप का क्वेश्चन पूछा हुआ है। ओके, देखिए common excipient used in powdered medications to improve flow ability को इंप्रूव कर रहे हैं एंड प्रिवेंट केकिंग को प्रिवेंट करेंगे, ग्लाइडेंट, कलरिंग एजेंट, फ्लेवरिंग या प्रिजर्वेटिव। तो बताइए किसका काम है कि फ्लो एबिलिटी को तो इंप्रूव करे, प्रिवेंट करे केकिंग को, तो ये हमारे ग्लाइडेंट्स ही तो होते हैं ना, ऑप्शन वन राइट हो जाएगा। जैसे which one of the following polymer is widely used in film coating of tablet. Tablet की फिल्म कोटिंग में वाइडली यूज होता है कौन सा polymer, hydroxy propyl methyl cellulose, starch, acacia, glycerol. तो फिल्म कोटिंग ऑफ टैबलेट के लिए एच पी एम सी यूज किया जाएगा, hydroxy propyl methyl cellulose. Next है microcrystalline cellulose, MCC. Microcrystalline cellulose is also known as sugar tab, new tab, Amdex, Avicel. तो इसे क्या कहेंगे, माइक्रोक्रिस्टलाइन सेलुलोज को एविसेल भी कहते हैं। ओके, ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। और ये एमडेक्स मैंने आपको बता ही दिया, एमडेक्स और सेलुटैब आपके हाइड्रोलाइज्ड स्टार्च होते हैं which are used as diluent, और एक्सप्लोटैब एंड प्राइमोजेल्स मॉडिफाइड स्टार्च जो आपके डिसइंटीग्रेंट होते हैं। Next which of the following is true, तो इनमें से कौन सी बात सही लिखी हुई है। देखिए star R X fifteen hundred is free flowing and directly compressible starch, cap O sil is colloidal silica, Ac D sol is internally cross linked sodium C S C C M C, या फिर ऑल। कौन सा ट्रू है? देखिए तीनों ही सही लिखे हुए हैं। देखिए स्टार आर एक्स फिफ्टीन हंड्रेड ये क्या होता है? Free flowing and directly compressible starch होता है। कोलोइडल सिलिका होता है कैब ओ सिल, और जो एक्डिसोल होता है ये internally cross linked sodium CMC होता है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा। सारी ही बातें सही लिखी हुई हैं। नेक्स्ट है material used as coating agent. तो कोटिंग एजेंट कौन से मटेरियल है? देखिए फॉर फिल्म कोटिंग, ठीक है, फिल्म कोटिंग के लिए as a coating agent use होता है कौन सा मटेरियल? पोविडो, पोविडोन या PEG, polyethylene glycol, ethylene ethyl cellulose, hydroxy propyl methyl cellulose या ऑल। देखिए तीनों ही यूज हो जाएंगे तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी ऑल हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है sugar coated tablet should be disintegrated within. तो शुगर कोटेड टैबलेट्स का डिसइंटीग्रेशन टाइम आपने बताना है 15 मिनट, 30 मिनट, 60 या 90 मिनट। तो शुगर कोटेड टैबलेट्स का डिसइंटीग्रेशन टाइम कितना होता है? 60 मिनट्स होता है। ओके, सारे के सारे टैबलेट्स का डिसइंटीग्रेशन टाइम आप लोगों ने याद रखना है। तो सोल्यूबल या डिस्पर्सिबल टैबलेट्स का डिसइंटीग्रेशन टाइम 3 मिनट्स होता है। सबलिंगुअल टैबलेट्स का भी 3 मिनट्स, एफरवेसेंट टैबलेट्स का 5 मिनट्स, अनकोटेड टैबलेट्स का 15 मिनट्स, फिल्म कोटेड टैबलेट्स का 30 मिनट्स, शुगर कोटेड टैबलेट्स का 60 मिनट्स, एंटायरिक कोटेड टैबलेट्स का 3 आवर्स होता है। हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स का 30 minutes and soft gelatin capsule का 60 मिनट्स होता है हमारा डिसइंटीग्रेशन टाइम। नेक्स्ट है disintegration time for sublingual tablet should be 3 minutes, 15, 30 या 60 मिनट। तो 3 मिनट आपका जो है हो जाएगा आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा 3 मिनट्स। ओके, नेक्स्ट है एविसल इज. तो अभी मैंने आपको बताया था एविसल क्या है, microcrystalline cellulose, lactose, hydrolysed starch, dibasic calcium phosphate. Avicel होता है एमसीसी, माइक्रोक्रिस्टलाइन सेलुलोज। नेक्स्ट है which method of preparation of tablet is also known as slugging, pre compression और double compression method, indirect compression, net granulation, dry compression, direct compression. Okay, तो स्लगिंग जो होता है आपका ड्राई, ड्राई ग्रैनुलेशन को बोलते हैं ना, तो ये इसी को कहेंगे dry granulation, slugging, pre compression या double compression. Okay, option C right हो जाएगा। Slugging is another form of dry granulation, it is also known as pre compression और डबल कंप्रेशन भी कहेंगे। Slugging process is used in the following process. तो स्लगिंग प्रोसेस किसके लिए यूज करेंगे? कैप्सूल्स के लिए, पाउडर्स के लिए, ऑइंटमेंट्स के लिए, टैबलेट्स के लिए। तो हम क्या पढ़ रहे हैं? टैबलेट्स के बारे में पढ़ रहे हैं ना, तो उसमें हमने स्लगिंग अभी बताया, ड्राई ग्रैनुलेशन होता है, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है स्लगिंग इज रिलेटेड टू। तो स्लगिंग किससे रिलेटेड है? Dry granulation, wet granulation, mixing of filling of die. तो अभी बताया मैंने आपको ड्राई ग्रैनुलेशन कहेंगे स्लगिंग को, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। Next which is not a type of tablet, इनमें से कौन सा जो एक टैबलेट का टाइप नहीं है? ट्रोचेस एंड लोजेंजेस होते हैं, एफरवेसेंट टैबलेट बिल्कुल होती है, पेशरीज तो आपके सपोजिटरीज होती है ना, ऑप्शन सी ही राइट हो जाएगा। बाकी जो है टैबलेट ट्राइचुरेट्स भी होते हैं, तो आपका जो नोट पूछा हुआ था ऑप्शन सी हो गया। ओके, ठीक है, tablet that is used in oral cavity में जिनको यूज करते हैं, dental cones, film coated tablet, sugar coated tablets, effervescent tablet, जो ओरल कैविटी में जो यूज होती है दैट आर डेंटल कोन्स होती है। ओके, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। देखिए कौन कौन सी टैबलेट्स जो ओरल कैविटी में यूज की जाती हैं, बक्कल टैबलेट्स होती है, sublingual tablets, lozenges tablets and troches and dental cones होते हैं। नेक्स्ट है dash are soft readily soluble tablets which are used for preparing solutions to be injected. मतलब कि ये जो टैबलेट्स होती है ना, सॉफ्ट होती है, आसानी से ये सोल्यूबल हो सकती हैं, which are use for preparing, इनको सोल्यूशन बना के इंजेक्ट करना होता है, इंजेक्टेबल मतलब कि इनको इंजेक्ट करना होता है इन टैबलेट्स को। देखिए डिस्पेंसिंग टैबलेट्स है, हाइपोडर्मिक टैबलेट्स है, एंटेरिक कोटेड टैबलेट्स है, बक्कल टैबलेट्स, तो ये आपकी हाइपोडर्मिक टैबलेट्स होती है, okay, which are to be injected, ठीक है। तो hypodermic tablets answer is option B हो जाएगा। हाइपोडर्मिक टैबलेट्स क्या होते हैं? These are compressed tablets which are composed of one और more drug with readily water soluble ingredients होते हैं इसमें। दिस टैबलेट्स, इन टैबलेट्स को क्या, क्या करते हैं, डिसोल्व करेंगे स्टीराइल वाटर में या वाटर फॉर इंजेक्शन में इनको डिसोल्व करते हैं, फिर इनको क्या करते हैं, एडमिनिस्टर करते हैं बाय पेरेंटल रूट से इनको देना होता है, इनको इंजेक्ट करना होता है। ये आपकी होती है hypodermic tablets, okay. Next example for sterile tablet, आप कौन सी टैबलेट स्टीराइल होंगी बताइए? तो जो हमने इंजेक्ट करी अभी यही तो स्टीराइल होंगी ना। देखिए chewable tablets, hypodermic tablet, enteric tablets है, बक्कल, तो हमारी हाइपोडर्मिक टैबलेट्स हो जाएंगी, बिल्कुल सिंपल है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है sustain release tablet is design to, तो सस्टेन रिलीज टैबलेट्स जो होती है उनका क्या पर्पस है? देखिए release, release the medicament slowly, disintegrate slowly in gastrointestinal tract, produce toxic effect या नन। तो देखिए टॉक्सिक इफेक्ट थोड़ा ना प्रोड्यूस करेगी, तो सस्टेन रिलीज टैबलेट्स क्या करेगी, इस डिजाइन टू, इनको डिजाइन किया गया किस लिए, to release the medicament, medicament को स्लोली रिलीज करे ताकि, okay. Next tablet that are placed under the skin, ऐसी टैबलेट्स जिनको स्किन के, जो स्किन के नीचे प्लेस रखा जाता है। Enteric coated tablets, film coated tablets, implant या सबलिंगुअल। तो इनमें से बता दीजिए सिंपल आपके इम्प्लांट्स होंगे ना, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है which among the following tablet is used in oral cavity में कौन सी टैबलेट यूज करेंगे? तो मैंने अभी आपको सारी बताई थी। हाइपोडर्मिक टैबलेट्स तो आपकी इंजेक्ट करनी होती है, ट्रॉचिस है ना, ट्रॉचिस और लोजेंजिस देखे थे हमने ना, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, ट्रॉचिस हो जाएगा ओरल कैविटी में जो लेनी होती है टैबलेट्स। बाकी फिल्म कोटेड टैबलेट्स और डिस्पेंसिंग टैबलेट्स दिया, तो हमारा आंसर ऑप्शन बी हो गया है ना। तो अभी हमने देख लिया buccal, sublingual, dental cones, lozenges and troches, ये सब आपके होते हैं ओरल कैविटी में जो यूज की जाती हैं। नेक्स्ट टैबलेट ट्राइचुरेट्स क्या होते हैं? एंटेरिक कोटेड टैबलेट होती हैं, फिल्म कोटेड टैबलेट होती है, moulded tablets, sugar coated tablets. तो टैबलेट ट्राइचुरेट्स क्या होते हैं? मोल्डेड टैबलेट्स होती हैं, ओके, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। देखिए ये जो टैबलेट ट्राइचुरेट्स होती हैं क्या होता है, स्मॉल टैबलेट्स यूजुअली सिलेंड्रिकल होती है या मोल्डेड होती है, कंप्रेस्ड होती है and contain a potent medicament with a diluent, okay. Next है tablet that after oral administration release the drug at a desired time for prolong effect. Prolong effect के लिए जो है ये बनाई जाती है tablet after oral administration release the drug at a desired time for prolong effect. तो मल्टी कंप्रेस टैबलेट है, मल्टी लेयर है, आपकी एंटेरिक कोटेड है, सस्टेन एक्शन है। तो आपकी ये कौन सी होती है, सस्टेन एक्शन टैबलेट्स होती है। ओके, नेक्स्ट है effervescent tablet along with active medicament. जो एफरवेसेंट टैबलेट्स है उनमें एक्टिव मेडिकामेंट तो है, उसके साथ साथ में और क्या प्रेजेंट होता है इनमें, देखिए sodium bicarbonate, citric acid, tartaric acid या ओल। देखिए तीनों ही सब्सटेंस प्रेजेंट होता है, एफरवेसेंट टैबलेट्स होती है उनमें एक्टिव मेडिकामेंट होता है, साथ साथ में और क्या होता है, सोडियम बाइकार्बोनेट होता है, सिट्रिक एसिड होता है और टार्टरिक एसिड भी होता है। ओके, नेक्स्ट है lozenges are the type of dosage form. तो लोजेंजेस दो हमने देखे थे, ओरल कैविटी में टैबलेट्स प्लेस करते हैं, है ना, हमारे ट्रोचेस लोजेंजेस आते हैं, है ना, ये सब। तो लोजेंजेस क्या है, कौन से टाइप की डोज फॉर्म है, सिंपल है, देखिए solid dosage form, semi solid, injectable या नन। तो सिंपल आपकी सॉलिड डोज फॉर्म्स में ही आती है ना, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। तो lozenges tablets are intended for, तो लोजेंजेस का क्या पर्पस है, slow dissolution in mouth, for dissolution in stomach, for dissolution in intestine in none. तो लोजेंजेस जो होते हैं ना, ये क्या, इनका क्या होता है, स्लो डिसोल्यूशन, इनको मतलब ओरल कैविटी में लेते हैं माउथ में, तो ये वहाँ पे स्लोली डिसोल्व होते हैं, स्लो डिसोल्यूशन इन माउथ हो जाएगा। Next effervescent granules contain a mixture of citric acid, tartaric acid and, तो sodium chloride, sodium sulphate, sodium bicarbonate या सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो अभी मैंने आपको बताया जो एफरवेसेंट टैबलेट्स होती है उनमें एक्टिव मेडिकामेंट्स के साथ साथ और क्या प्रेजेंट होता है, citric acid, tartaric acid and sodium bicarbonate, option C. Okay, next question है Chilsonator is used as tablet coating, capsule filling machine, tablet granulator and none. तो Chilsonator is used as tablet granulator. Okay, option C. Next as per Indian pharmacopoeia tablet should not be, तो टैबलेट की शेप कैसी नहीं होनी चाहिए, राउंड तो होती है, फ्लैट स्फेरिकल होती है, बाइकॉन्वेक्स स्फेरिकल है, स्टार, देखिए स्टार शेप की कोई टैबलेट्स नहीं होती है ना, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है hardness range of tablet is usually, tablet की हार्डनेस रेंज बतानी है, one to two kilogram, point five to one kilogram, three to seven kilogram, none of the above. तो लगभग four to five kilogram per centimetre square होता है ना, तो आपका जो है इसमें से अप्रोप्रिएट हो जाएगा option C three to seven kilogram, okay, per centimetre square होता है इसमें। Okay, next ordinary tablet will have hardness of, तो ऑर्डिनरी टैबलेट की हार्डनेस कितनी होगी, two kilogram per square centimetre, four kilogram per square centimetre, one kilogram per square centimetre, five kilogram per square centimetre. देखिए फोर टू फाइव होता है, है ना, तो देखिए फोर भी सही है, फाइव भी सही है, ठीक है, तो आप इसको ये ऑप्शन डी कर लीजिए, five kilogram per square centimetre. Next retardant material that form a hydrophilic matrix in the formulation of matrix tablets, ठीक है, एक रिटार्डेंट मटेरियल है that form a hydrophilic matrix in the matrix tablet की फॉर्मुलेशंस में। H P M C hydroxy propyl methyl cellulose, C A P cellulose acetate phthalate, polyethylene carnauba wax, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा option A H P M C hydroxy propyl methyl cellulose. जैसे the average weight of tablet तीन सौ एम जी, देखिए टैबलेट का जो एवरेज वेट है वो आपको तीन सौ एम जी दिया है, देन अलाउड वेट वेरिएशन आपने बताना है। ओके।
देखिए आपका जो है टेन परसेंट होता है, प्लस माइनस टेन परसेंट होता है। अगर आपका जो होता है वेट होगा एट्टी एम जी या लेस होगा तो आपका होता है plus minus ten percent variation. और अगर होता है एट्टी से टू फिफ्टी एम जी होता है तो आपका plus minus seven point five percent होता है वेरिएशन। और अगर होता है more than two fifty M G तो आपको तो थ्री हंड्रेड एम जी दिया जो टू फिफ्टी से ज़्यादा है तो इसके लिए आप, आपका प्लस माइनस फाइव परसेंट होता है। तो आपका फाइव परसेंट वाला ऑप्शन ऑप्शन सी में दिया है, ये राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है choose the correct excipient for enhancing solubility in tablet manufacturing. Tablet की मैन्युफैक्चरिंग में सोल्युबिलिटी को एनहेंस करने के लिए करेक्ट एक्सीपिएंट बताना है। PEG, polyethylene glycol, MCC, microcrystalline cellulose, talc lactose. ठीक है, तो सोल्युबिलिटी को एनहेंस करने के लिए हम या क्या यूज करेंगे? Option B MCC, microcrystalline cellulose. Next है sweetening agent commonly used in chewable tablets. Chewable tablets में कौन सा स्वीटनिंग एजेंट यूज करेंगे? मैनिटॉल, सुक्रोज, हनी या सैकरिन। तो sweetening agent commonly used in chewable tablets में is mannitol. Okay, option A right हो जाएगा। प्रीवियस क्वेश्चन आपका जो उड़ीसा का फार्मासिस्ट का एग्जाम दो हज़ार इक्कीस में हुआ था, उसमें टैबलेट्स के ऊपर दो क्वेश्चन है, दो से तीन क्वेश्चन है, दो होंगे शायद। ओके, तो sweetening agent commonly use in chewable tablets पूछा हुआ था। वैसे भी ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है, बहुत से एग्जाम में आया है ये, तो ये हमारा मैनिटोल होता है। ओके, नेक्स्ट है एग्जाम्पल ऑफ स्वीटनिंग एजेंट का एग्जाम्पल बताइए। क्लोरोफॉर्म है, सोर्बिटोल है, पेपरमेंट वाटर है या फिर क्लोव ऑयल है। तो हमारा ये हो जाएगा सोर्बिटोल हो जाएगा। ओके, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है coating given for the tablet to dissolve in intestine but not in stomach. तो ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा, ज़्यादा से भी ज़्यादा जो आपका टैबलेट की कोटिंग में हम एंटेरिक कोटिंग पढ़ते हैं, तो इसके ऊपर तो क्वेश्चन बनते ही बनते हैं बहुत से एग्जाम में। इसके जितने भी क्वेश्चन बनते हैं सारे के सारे किसी न किसी एग्जाम में पूछे हुए हैं। तो अभी मैंने देखिए बहुत से क्वेश्चन इसके ऊपर इंक्लूड भी करा तो आपको ये सारा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। Coating given for the tablet to dissolve in intestine. देखिए इसमें जो होती है टैबलेट जो होती है इंटेस्टाइन में जाके रिलीज करती है अपने मेडिकामेंट्स को, but not in the stomach. Stomach में डिजोल्व नहीं होती, इंटेस्टाइन में जाके डिजोल्व होती है। तो इसको या इस कौन सी कोटिंग होती है? Enteric coating, sugar coating, pearl coating, silver coating. तो ये आपकी होती है एंटेरिक कोटिंग होती है। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। ओके, अब देखिए आपके प्रीवियस पेपर में भी पूछा हुआ है, उड़ीसा में प्रीवियस जो पेपर है दो हज़ार इक्कीस का उसमें पूछा हुआ था एंटेरिक कोटिंग के ऊपर question. Enteric coated tablets are meant for disintegration. तो इनका डिसइंटीग्रेशन कहाँ पर होता है? स्टमक, माउथ, इंटेस्टाइन एंड तो कहाँ पर? इंटेस्टाइन में जाके मेडिकामेंट रिलीज कर रही है, वहीं पर डिजोल्व होती है, वहीं पर डिसइंटीग्रेट होती है। तो हमारा आंसर इंटेस्टाइन हो जाएगा, ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट है diclofenac tablet coated with cellulose acetate phthalate has been administered to a patient. ठीक है, डिक्लोफिनेक जो टैबलेट है coated with cellulose acetate phthalate, phthalate को देखते समझ जाना कि आपने क्या है, एंटेरिक पॉलीमर की बात हो रही है जो एंटेरिक कोटिंग के में यूज करेंगे। ओके, थैलेट को देखते क्या समझ जाएंगे हम लोग कि एंटेरिक पॉलीमर की बात हो रही है। बट कह रहे कि where do you expect the drug to be release, हम क्या एक्सपेक्ट करेंगे कि ड्रग जो है कहाँ पर रिलीज करेगी अपने मेडिकामेंट को। देखिए किसकी बात हो रही है, एंटेरिक कोटेड टैबलेट्स की बात हो रही है, है ना। कहाँ पर रिलीज करेगी बता दीजिए, stomach, oral cavity, small intestine, liver. बिल्कुल सिंपल, आपका स्मॉल इंटेस्टाइन में जाके तो ड्रग रिलीज होगी ना। नेक्स्ट है tablet are insoluble in acidic medium. ऐसी कौन सी टैबलेट है जो एसिडिक मीडियम में इनसोल्युबल होती है बट सोल्यूबल होता है अल्कलाइन मीडियम में। वही आगे देखिए, ये आपका यूपी आरवीएनएल में पूछा हुआ क्वेश्चन है। एंटेरिक कोटिंग, सिल्वर, जिलेटिन या शुगर कोटिंग, तो आपकी एंटेरिक कोटिंग होती है, है ना, ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखिए फिर से इसके ऊपर क्वेश्चन है, enteric coated tablets are design to release medicament in stomach, mouth, small intestine, oesophagus. तो बिल्कुल सिंपल, कहाँ पर, स्मॉल इंटेस्टाइन। फिर से क्वेश्चन एंटेरिक कोटिंग के ऊपर, which of the following is use to prepare enteric coating के लिए कौन सा मतलब इसमें से यूज करेंगे, ये तमिलनाडु में पूछा हुआ रिसेंटली 2023 में। Polyethylene glycol 400, starch, sugar, cellulose acetate, phthalate. तो एंटेरिक पॉलीमर में ध्यान रखना है थैलेट या ये वाला आ जाएगा, C A P cellulose acetate phthalate, okay, option D. Next है enteric coating is done when, देखिए active ingredient is unstable in acid, active ingredient in unstable base, active ingredient cause irritation in intestine and none, ठीक है। तो एंटेरिक कोटिंग कब करेंगे, व्हेन एक्टिव इंग्रेडिएंट जो होता है एसिड में अनस्टेबल होगा, है ना, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। Okay, next enteric coated tablets, देखिए फिर से असम में भी पूछा हुआ है, do not dissolve in intestine, तो इंटेस्टाइन में तो डिसॉल्व होती है। Rapidly get absorbed, break down in stomach, stomach में नहीं टूटती है, है ना, डिसइंटीग्रेट होती है कहाँ पर, इंटेस्टाइन में, तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। Okay, next which coating is applied to tablet which are required to pass the stomach as such, stomach किससे तो एज सच पास हो जाएगी but readily disintegrate in intestine, तो वही आपकी कौन सी है, एंटेरिक कोटिंग की बात हो रही है। देखिए इस टाइप से कितने क्वेश्चन पूछे हुए हैं, मैं कह रहा हूँ जितने बनते हैं ना सारे क्वेश्चन पूछ ले एंटेरिक कोटिंग के अलग अलग एग्जाम में। नेक्स्ट फिर से वही क्वेश्चन है, which one not the purpose of enteric coating का पर्पस क्या नहीं है। देखिए to increase bioavailability of drug, तो बायो अवेलेबिलिटी को इंक्रीज करने के लिए करते हैं तो करते ही नहीं है पहले तो आंसर तो ऑप्शन ए ही हो गया है ना, कि बायो अवेलेबिलिटी से इसका तो कोई लेना देना नहीं है। To prevent drug degradation in stomach, ये सही है कि जो है आ, ऐसी ड्रग जो स्टमक में डिग्रेड हो जाएंगे ना तो उसको लिए उसके लिए करते हैं, उसको प्रिवेंट करने के लिए। To prevent gastric irritation caused by drug, ये भी बिल्कुल सही है। For local action of the drug in intestine, intestine में जाके वो लोकल एक्शन प्रोड्यूस करे, ये भी सही है। तो तीनों पर्पस है, बट ये ऑप्शन ए नहीं होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फिर से इसी के ऊपर है क्या, नहीं अब अलग है। Test measuring the rate and extent of solution Formation from a given dosage form. देखिए एक डोजेस फॉर्म है उसे सॉल्यूशन का फॉर्मेशन हो रहा है, तो कह रहा है टेस्ट को, ऐसा कौन सा टेस्ट है जो मेजर करेगा rate and extent of solution formation from a given dosage form. Disintegration test, dissolution test, bioavailability test, content uniformity test. तो ये आपका डिसोल्यूशन टेस्ट होता है। क्या होता है? Dissolution test, option B. Okay, next disintegration of tablet within its prescribed time is due to the presence of. ठीक है, जो टैबलेट का डिसइंटीग्रेशन होता है उसके प्रिस्क्राइब टाइम में किसकी वजह से होता है? टैल्क, अकेशिया, डाइलुएंट, स्टार्च। तो आपके डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट्स की वजह से होता होगा, है ना, तो जो कि आपका स्टार्च है, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। ओके, जैसे disintegration test is not applicable on, तो डिसइंटीग्रेशन टेस्ट किसके लिए एप्लीकेबल नहीं है? टैबलेट्स के लिए, कैप्सूल्स के लिए, सॉल्यूशंस के लिए, पिल्स के लिए। तो सॉल्यूशंस के लिए नहीं होता है ना, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है breakdown of tablet into smaller particles और ग्रैनुल्स is known as. Tablets जो होती है, ठीक है, वो स्मॉलर स्मॉलर छोटे छोटे पार्टिकल्स या ग्रैनुल्स में जो होता है टूट जाती है, तो इसे क्या कहेंगे? डिसइंटीग्रेशन कहेंगे, क्रशिंग कहेंगे, डिसोल्यूशन, ग्रैनुलेशन। तो आपका जो होता है डिसइंटीग्रेशन हो जाएगा, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है dissolution test for tablets is performed for assuring bioavailability, stability, content uniformity, disintegration. तो डिसोल्यूशन टेस्ट होता है टैबलेट्स का, वो परफॉर्म करते हैं फॉर एश्योरिंग, क्या एश्योर करने के लिए? बायो अवेलेबिलिटी को, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। Next instrument use to measure the hardness of tablet. Tablet की हार्डनेस को मेजर करने के लिए कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं? Monsanto tester, strong cope tester, Pfizer tester. देखिए तीनों ही टेस्टर यूज होते हैं, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, all of the above. Okay, next है मोनसेंटो हार्डनेस टेस्टर, जो भी हमने देखा टैबलेट की हार्डनेस के लिए यूज करते हैं ना। कह रहा बेस्ड ऑन द फॉलोइंग, इनका मैकेनिज्म है, कौन से मैकेनिज्म पे बेस्ड है? बेंडिंग और flexure strength and diametrical of compression और बोथ बेंडिंग और flexure strength, diametrical compression and none. तो मोनसेंटो जो टेस्टर होता है ये किस पे बेस्ड होता है? Diametric compression. Okay, next tablets are tested for, tablets की टेस्टिंग के लिए देखिए पायरोजन टेस्ट करेंगे, बिल्कुल नहीं, एल्कलिनिटी, हार्डनेस, टोटल सॉलिड्स। तो आपका हार्डनेस टेस्ट हम लोग पढ़ते हैं ना, option C. Next Monsanto apparatus is use for testing of dash of tablets. Monsanto apparatus किसके लिए यूज करते हैं? हार्डनेस के लिए, डिसोल्यूशन के लिए, फ्राइबिलिटी, यूनिफॉर्मिटी। किसके लिए यूज करा मोनसेंटो टेस्टर आपने करा किसके लिए? मोनसेंटो अपरेटस जो है हार्डनेस के लिए जो है यूज किया जाता है। Next mechanical strength of tablet is checked by, तो ये भी हमारा उड़ीसा में पूछा हुआ है, तो तीन क्वेश्चन आए हुए हैं ना टैबलेट से। प्रीवियस क्वेश्चन आपका mechanical strength of tablet is checked by hardness tester, disintegrator, friability tester, none. ठीक है, तो mechanical strength of tablet is checked by तो इसके लिए क्या यूज करेंगे, तो हम या इसके लिए जो हमारे हार्डनेस टेस्टर आते हैं ना, ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is absent in chewable tablets. Chewable tablets में क्या एब्सेंट है, binder, flavouring agent, sweetening agent या डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट। तो च्यूएबल टैबलेट्स में हमारे डिसइंटीग्रेंट्स एब्सेंट होते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है dissolution rate of drug from tablet में भी इंक्रीज बाय। तो डिसोल्यूशन रेट जो होता है उसको इंक्रीज करने के लिए क्या करेंगे, increasing the compression stress during tableting, increasing the concentration of lubricant, increasing the concentration of disintegrant या film coating with ethyl cellulose. तो आपका डिसोल्यूशन जो है उसको इंक्रीज करने के लिए क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं concentration of disintegrating agents, option three right हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है for the evaluation of tablet a test. अब ये टेस्ट बताना कौन सा है, ये टेस्ट कौन सा है, यूज टू मेजर, क्या मेजर करता है, amount of time required for the drug substance in tablet to go into solution form under specified condition is known as dissolution test, friability, disintegration और वेट वेरिएशन। तो अभी हमने देखा था वही क्वेश्चन थोड़ा सा सिमिलर सा डिसोल्यूशन टेस्ट होता है, है ना, ऑप्शन ए। जैसे durability of tablet to combined effect of shock and abrasion is evaluated by using, okay, hardness tester, disintegration test apparatus, friabilator या स्क्रू गाज। तो क्या यूज करेंगे, durability of tablet to combined effect of shock and abrasion, इसको इवेलुएट करने के लिए आपका फ्रैबिलेटर यूज होगा, है ना, फ्रैबिलेट, तो इसमें आपका रोचे फ्रैबिलेटर यूज किया जाता है, है ना, ऑप्शन सी हो जाएगा। जैसे dissolution rate of drug from tablet में भी इंक्रीज बाय, तो अभी देखा था हमने, है ना, डिसोल्यूशन रेट को इंक्रीज करने के लिए क्या करेंगे, देखिए वो एमपी में पूछा हुआ था, ये आपका गुजरात में पूछा हुआ है, इस टाइम से इस टाइप से ही क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। Increase the concentration of disintegrant तो बिल्कुल सही है, डिसइंटीग्रेंट की कंसंट्रेशन को इंक्रीज कर दीजिए। बाकी increase the concentration of lubricant, film coating of tablet with ethyl cellulose, increase the compression pressure during tableting, तो ऑप्शन भी सेम है ना, ऑप्शन ए राइट हो गया। नेक्स्ट है in dissolution experiment which one of the following coated basket is preferred when acid medium is used, chrome, gold, Teflon या स्टेनलेस स्टील। तो गोल्ड की कोटिंग देंगे इसको, ओके, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। कह रहे हैं डिसोल्यूशन एक्सपेरिमेंट में आ, कौन सी जो है कोटेड बास्केट प्रेफर करेंगे जब एसिड मीडियम को यूज करेंगे, तो गोल्ड कोटेड बास्केट यूज करेंगे, ओके, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है which test is perform to assess the ability of tablet to withstand abrasion in packaging, handling and transportation. तो कौन सा टेस्ट है इसके लिए बताइए, हार्डनेस टेस्ट है, फ्रैबिलिटी टेस्ट है, डिसइंटीग्रेशन, डिसोल्यूशन। तो इसके लिए आपका फ्रैबिलिटी टेस्ट होता है, okay, option B. Next aperture size of stainless steel mesh in disintegration test aperture में जो स्टेनलेस स्टील की मैश यूज होती है ना, उसका अपर्चर साइज पूछा। देखिए इस टाइप के क्वेश्चन भी आते हैं फार्मासिस्ट एग्जाम में, ये हिमाचल में पूछा हुआ है, ओके। तो ये ऑप्शन देख लीजिए, देखिए ये होता है two plus minus point two M M होता है, ओके, ऑप्शन आपका सी राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट है temperature range for dissolution test as per IP. Okay, तो डिसोल्यूशन टेस्ट जो है उसके लिए आपने टेम्परेचर रेंज बताना है एज पर आईपी। ओके, तो ये आपका हो जाएगा thirty seven plus minus point five degree Celsius होता है। और अगर डिसइंटीग्रेशन टेस्ट के लिए पूछते हैं ना तो बस आपका जो ये, ये वाला ऑप्शन सी वाला हो जाता है, thirty seven plus minus two degree Celsius. Okay, next है friability test apparatus is run at, at. तो फ्राइबिलिटी टेस्ट अपरेटस में जो आपका रोचे फ्राइबिलेटर यूज होता है, ओके, है ना, तो इसमें जो है इसकी स्पीड क्या है, किस आरपीएम रिवोल्यूशन पर मिनट में आपको दिया हुआ है। देखिए ट्वेंटी फाइव आरपीएम, टेन, फिफ्टी या हंड्रेड, तो ये आपका ट्वेंटी फाइव आरपीएम जो होता है उस पर रन करता है। Answer is option A twenty five RPM. Okay, तो इसमें जो है रोचे फ्राइबिलेटर यूज होगा, operated at twenty five RPM for hundred revolution, four revolution four minute duration के लिए, मतलब कि okay twenty five revolution per minute और ये हंड्रेड रिवोल्यूशन होती है तो फोर मिनट ड्यूरेशन हो गया। और इसमें टेबलेट्स को छः इंच की हाइट से ड्रॉप करते हैं, तो ध्यान से पढ़ना है इसको, मतलब आपके क्वेश्चन दे देंगे जैसे आपको छः इंच की जगह छः सेंटीमीटर चेंज करके दे दिया तो छः इंच की हाइट से ही इसको ड्रॉप करना है। Twenty five R P M Roche friabilator याद रखना है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है quick quickest way of revealing capping and lamination problem in tablet, friability test, hardness test, weight variation test, disintegration. तो आपका जो है इसके लिए फ्राइबिलिटी टेस्ट ही होगा, ऑप्शन ए। जैसे unless otherwise stated in the individual monograph of pharmacopoeia in the disintegration test for enteric coated tablet first the dissolution is carried out in point one M S C L, phosphate buffer, water, point one M S two S O four. तो ऑप्शन ए हो जाएगा point one M H C L, okay, hydrochloric acid. Okay, next हमारा क्वेश्चन देख लीजिए, Weight variation in tablet processing is caused by all of the following except. Okay, तो वेट जो वेट वेरिएशन होता है टैबलेट्स में तो उसके कोज है इसमें सारे को छोड़ के। देखिए non uniform granule size distribution, poor flow of granules, high speed of turrets या presence of excessive fines. Okay, तो वेट वेरिएशन के कोज जो है आपके non uniform granule size distribution होता है, पुअर साइज ऑफ ग्रैनुल्स भी हो सकता है, प्रेजेंस ऑफ एक्सेसिव फाइन होता है, but high speed of turrets नहीं होता। तो आपका आंसर जो है ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी राइट हो जाएगा। ओके, तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है which one of the following is commonly used bulking agent in the formulation of freeze dried low dose drug product के लिए आपका कॉमनली यूज्ड बल्किंग एजेंट बताना है। सोडियम क्लोराइड, मैनिटोल, स्टार्च या H P M C hydroxy propyl methyl cellulose. तो इसके लिए आपका मैनिटोल हो जाएगा। Okay, option C. नेक्स्ट है which filler cannot be used for the preparations of tablet for amine containing basic drug to avoid discoloration of the tablet. तो इनमें से कौन सा फिलर्स है which cannot be जो यूज नहीं करते for the preparation of tablet for amine containing basic drug जो होती है ना, जैसे कि आपकी आइसोनियाजिड हो गई है ना, तो उसके साथ में इस फिलर्स को यूज नहीं किया जाता। अगर यूज करेंगे तो क्या हो जाएगा, डिस्कलरेशन ऑफ टैबलेट्स हो जाता है, मिलियार्ड रिएक्शन कोज करा देता है।
है ना। तो बताइए कौन सा आपका फिलर है, कौन सा डाइलुएंट है। देखिए डाइकैल्शियम फॉस्फेट है, माइक्रोक्रिस्टलाइन सेलुलोज है, स्टार्च है, लैक्टोज है। तो ये हमारा लैक्टोज होता है। ओके, तो लैक्टोज कह रहे हैं कि इसको ना अमीन कंटेनिंग बेसिक ड्रग जैसे कि आपकी आइसोनियाजिड के साथ में यूज नहीं करते, ठीक है, टू क्यों यूज नहीं करते, अवॉइड कर, करने के लिए डिस्कलरेशन ऑफ टैबलेट्स। अगर, अगर इसको यूज करते हैं तो मिलियार्ड रिएक्शन कोज करा देता है। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है मिलियार्ड रिएक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है film coated tablet is coated with. तो फिल्म कोटेड टैबलेट्स होती है उनको कोट किससे करेंगे, hydroxy propyl methyl cellulose, cellulose, cellulose acetate phthalate and none. तो फिल्म कोटेड टैबलेट्स के लिए आपका H P M C hydroxy propyl methyl cellulose use किया जाएगा। नेक्स्ट है dash contain alkali bicarbonate, citric acid and tartaric acid with active medicaments. तो कौन सी टैबलेट्स बताई थी मैंने आपको, उनमें एक्टिव मेडिकामेंट तो होता है, साथ साथ में citric acid, tartaric acid and sodium bicarbonate भी होता है। कौन सी बताई थी, सबलिंगुअल टैबलेट्स नहीं, लोजेंजिस टैबलेट्स बिल्कुल नहीं, एफरवेसेंट टैबलेट्स बताई थी, है ना। ऑप्शन सी आपका एफरवेसेंट टैबलेट हो जाएगा, बाकी च्यूएबल टैबलेट्स में भी नहीं होता ऐसा। नेक्स्ट है ये एफरवेसेंट टैबलेट्स होती है ना, which are design to dissolve in water and release CO two release करा देती है। Carbon dioxide is generated by reaction of compound containing bicarbonate, जैसे आपका सोडियम बाइकार्बोनेट है, magnesium bicarbonate with an acid, जैसे आपका सिट्रिक एसिड और टार्ट्रिक एसिड यूज होता है। Both compounds are present in tablet in powder form and start reacting as soon as the dissolve, जैसे इनको वाटर में डिसॉल्व करेंगे तो रिएक्शन रिएक्ट होना स्टार्ट हो जाता है। ओके, नेक्स्ट है saccharin is dash time sweeter than sucrose. तो सैकरिन जो है कितना टाइम स्वीटर है सुक्रोज से, थाउजेंड फिफ्टी, फाइव हंड्रेड या वन फिफ्टी। तो पाँच सौ टाइम, फाइव हंड्रेड टाइम स्वीटर होता है सुक्रोज से सैकरिन जो होता है। Saccharin is five hundred times sweeter than sucrose. Okay, saccharin is sweeter than sucrose by, फिर से पूछ लिया तो फाइव हंड्रेड टाइम्स ही होता है, है ना, ऑप्शन सी हो जाएगा। बाकी कार्सिनोजेनिक होता है, ये म्यूटाजेनिक होता है और बिटर आफ्टर टेस्ट होता है इसका। ओके, ये, ये होता है सैकरिन के बारे में। चारों बातें देख लेना। Five hundred times sweeter than sucrose है, bitter after taste, carcinogenic and mutagenic. Okay, next है one of the following is uses enteric coating polymer. तो एंटेरिक पॉलीमर बता दीजिए कौन सा है, सेलुलोज एसिटेट थैलेट है, एचपीएमसी है, मिथाइल सेलुलोज, पॉलीविनाइल अल्कोहल। तो हमारा होता है सीएपी, सेलुलोज एसिटेट थैलेट हमारा एंटेरिक पॉलीमर होता है। नेक्स्ट है shellac is use for the purpose of coating of tablet as. तो शिलैक का यूज बताना है, पॉलिशिंग एजेंट है, एंटेरिक कोटिंग एजेंट है, फिल्म कोटिंग एजेंट है या sub coating agent for sugar coating. तो शिलैक जो है, वैसे तो आप लोग, आप जो लोग जो है शुगर कोटिंग के डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स पढ़ते हैं, उसमें आप लोग सील कोटिंग पढ़ते हैं ना, तो सीलिंग के लिए आपके जो आ, सील कोटिंग करते हैं, जो मॉइस्चर पेनिट्रेशन को प्रिवेंट करने के लिए करते हैं, उसमें हम लोग जो है शिलैक और जीन यूज करते हैं ना।
तो आपका इसमें सील कोटिंग तो है नहीं, सीलिंग तो है नहीं, तो हमारा ये एंटेरिक कोटिंग एजेंट हो जाएगा। ओके, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, एंटेरिक कोटिंग एजेंट। नेक्स्ट है sugar coated tablets are polished by, तो पॉलिशिंग के लिए जो शुगर कोटिंग टैबलेट्स हैं उनकी पॉलिशिंग के लिए पॉलिशिंग करते हैं कि एलिगेंस जो होता है टैबलेट का, एलिगेंस, एलिगेंस को इंक्रीज करने के लिए पॉलिशिंग किया जाता है। तो पॉलिशिंग के लिए क्या यूज करेंगे, bees wax, talc, magnesium stearate या शिलैक। तो बीज वैक्स आपका यूज किया जाएगा पॉलिशिंग के लिए। शिलैक तो मैंने आपको क्या बताया था, सीलिंग के लिए, सील कोटिंग के लिए यूज करेंगे। नेक्स्ट है tablets are placed into a coating chamber and hot air is introduced through the bottom of the chamber. Okay, coating solution is applied through the atomizing nozzle from the upper end of the chamber. ये टेक्निक बताने कौन सी है, चैम्बर कोटिंग है, स्प्रे पैन कोटिंग है, सीलिंग बिफोर शुगर कोटिंग है, कोटिंग बाय एयर सस्पेंशन। तो ये आपका होता है option D, coating by air suspension. Next है which is a final stage in sugar coating. Sugar coating की जो प्रोसेस है इसमें फाइनल स्टेज क्या होता है, देखिए सबसे पहले तो आपका सीलिंग, सील कोटिंग किया जाता है, फिर आपका सब कोटिंग किया जाता है, उसके बाद सिरप कोटिंग होता है, ओके, फिर फिनिशिंग और देन आफ्टर देन आपका पॉलिशिंग होता है, है ना। तो आपका पॉलिशिंग जो है राइट हो जाएगा, वैसे तो ऑप्शन ए हो जाएगा, है ना। तो सबसे फर्स्ट आपका होता है ये सीलिंग कोट, सील कोट होता है, है ना। तो उसके बाद आपका होता है सब कोटिंग वाला होता है। तो आपका पॉलिशिंग तो सबसे लास्ट में होता है जिसमें आपने बीज वैक्स यूज करा, है ना। पॉलिशिंग किसके लिए करा, टैबलेट के एलिगेंस को इंक्रीज करने के लिए पॉलिशिंग करते हैं, जिसमें बीज वैक्स यूज होता है, और ये फाइनल स्टेज होता है शुगर कोटिंग में। तो ये पॉलिशिंग के बारे में तीन बात हो गई, फाइनल स्टेज है शुगर कोटिंग में, बीज वैक्स यूज करना है और एलिगेंस जो है उसको इंक्रीज कराता है। ओके, नेक्स्ट है excessive quantity of lubricant dash the angle of repose, do not change, increase, decrease, increase then decrease. देखिए आपका आंसर हो जाएगा इंक्रीज। देखिए जो लुब्रिकेंट्स होते हैं वो एंगल ऑफ रिपोज को डिक्रीज कराते हैं, but excessive quantity of lubricant increase the angle of repose. Okay, तो लुब्रिकेंट वैसे तो डिक्रीज कराएँगे एंगल ऑफ रिपोज को to a certain extent, but excessive quantity of lubricant increase the angle of repose. Next है which of the following is a water soluble lubricant. Water soluble lubricant कौन सा है, magnesium stearate, polyethylene glycol, mineral acid, stearic acid. तो वाटर सोल्यूबल लुब्रिकेंट्स में आपका पॉलीथाइलिन ग्लाइकोल आ जाएगा, PEG. Okay, option B. Next है magnesium stearate is use in the formulation of tablet as. तो मैग्नीशियम स्टीयरेट का क्या यूज है, बाइंडर है, डाइलुएंट है, डिसइंटीग्रेंट है या ग्लाइडेंट है। देखिए मैग्नीशियम स्टीयरेट है आपका लुब्रिकेंट भी होता है, आपका ग्लाइडेंट भी होता है और एंटी एडहेरेंट भी होता है, तीनों रोल है इसके मैग्नीशियम स्टीयरेट के। तो आपको अपने ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आंसर करेंगे। तो देखिए ऑप्शंस में आपको ग्लाइडेंट ही दिया है, तो आपने आंसर करना है ऑप्शन डी, ग्लाइडेंट ही आंसर करना है। तमिलनाडु में पूछा हुआ है रिसेंटली, ऑप्शन डी राइट हो गया। ओके, फिर देखिए during the purpose, during the formulation of tablet the purpose of adding magnesium stearate. आप फिर से मैग्नीशियम स्टीरेट के बारे में पूछ लिया, मैंने अभी आपको बताया ग्लाइडेंट होता है, लुब्रिकेंट और एंटी एडहेरेंट भी होता है। देखिए binding agent, lubricant, adsorbing absorbing agent, disintegrating agent. तो इसमें क्या हो जाएगा, अब लुब्रिकेंट ऑप्शन में दिया आपको, है ना, पहले वाले ऑप्शन में ग्लाइडेंट दे दिया, अब देख कर देखिए लुब्रिकेंट दिया है। अभी ये केरला में आया हुआ है। अब एक क्वेश्चन और देखिए ऐसा, magnesium stearate is used as, ये गुजरात में पूछा हुआ है। Anti adherent, disintegrant, binder, antioxidant. तो क्या होता है, एंटी एडहेरेंट आ जाएगा। तो मैग्नीशियम स्टेरेट के तीनों यूज देखिए तीनों ही एग्जाम में पूछ लिए, है ना। तो लुब्रिकेंट होता है, ग्लाइडेंट होता है और एंटी एडहेरेंट होता है। ओके, नेक्स्ट है Wurster process is also better known as rotary plate process, air suspension coating, coacervation process या पैन कोटिंग। तो इसे क्या कहेंगे, option B air suspension coating कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है Wurster process can be used to coat tablet, determine the disintegration time, gas sterilize parenteral solution, automatic filling of capsule. तो ये आपका ऑप्शन है कोट टैबलेट हो जाएगा। नेक्स्ट है glatt coater is a type of dash coating system, air suspension, perforated pan, conventional pan, fluidized bed. तो ये आपका एक टाइप का क्या होता है, परफोरेटेड पैन होता है, option 2। Seal coating is apply, तो मैंने अभी आपको बता ही दिया सील कोटिंग किसके लिए अप्लाई करते हैं। जो शुगर कोटिंग में हम जो सील कोटिंग करते हैं किसके लिए करते हैं, जिसमें हमने शिलैक और जीन यूज किया, ठीक है, to build up the tablet size. तो साइज जो है उसको बिल्ड करने के लिए हम करते हैं कौन सा सब कोटिंग किया जाता है जो साइज को बिल्ड कराता है। To prevent moisture penetration to tablet core, तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा ऑप्शन बी, मॉइस्चर पेनिट्रेशन को प्रिवेंट करने के लिए सील कोटिंग किया जाता है। फिर कहते हैं टू राउंड द एजेस, जो एजेस होते हैं उनको राउंड करने के लिए, जो हमारा देखिए सील कोटिंग करा हमने मॉइस्चर पेनिट्रे, पेनिट्रेशन को प्रिवेंट करने के लिए कर दिया सील कोटिंग। उसके बाद सब कोटिंग में क्या करते हैं, इंक्रीज साइज है bulk of the tablet increase करते हैं, उसमें अकेशिया आपका जो होता है जिलेटिन यूज किया जाता है। फिर सिरप कोटिंग करते हैं, उसमें क्या करते हैं, जो सब कोटिंग के जो रफनेस जो होती है, रफनेस ऑफ सब कोटिंग, उसको जो होता है कवर करने के लिए आपका सिरप कोटिंग किया जाता है। फिर आपका फिनिशिंग आता है, फिनिशिंग में क्या करते हैं, तो इसमें स्मूथ करते हैं टैबलेट की सरफेस को, टैबलेट सरफेस जो होता है उसको स्मूथ किया जाता है। ओके, किसमें आपका फिनिशिंग में। फिर पॉलिशिंग में आपको पता ही है बीज वैक्स यूज करेंगे जो एलिगेंस को इंप्रूव करता है। ओके, तो आपका जो है आंसर इसका हो गया मॉइस्चर पेनिट्रेशन को प्रिवेंट करने के लिए ऑप्शन बी। नहीं तो for the bulk formation during sugar coating dash is responsible. तो शुगर कोटिंग में मैंने अभी आपको बताया साइज या बल्क बढ़ाने के लिए कौन सी कोटिंग करेंगे, सील कोटिंग जो मॉइस्चर पेनिट्रेशन को प्रिवेंट करेगा, सब कोटिंग जो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, है ना। पॉलिशिंग तो आपका जो है एलिगेंस को इम्प्रूव करेगा, उसके लिए आपका बीज वैक्स यूज होगा, है ना। बाकी सिरप कोटिंग है जो ये क्या करेगा, सब कोटिंग स्टेज की रफनेस को कवर करेगा, है ना। और कलरेंट्स जो होते हैं ना, कलरेंट्स वो भी सिरप कोटिंग के टाइम पे ऐड करते हैं। ओके, तो हमारा आंसर ऑप्शन बी हो गया। नेक्स्ट है about 50% of final coating Coating weight is gained in sugar coating of tablet is achieved in the, तो सीलिंग स्टेज, सब कोटिंग, स्मूथिंग या आपकी पॉलिशिंग, तो किसमें होगा, साइज किसमें बढ़ रहा है, सब कोटिंग में है ना, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। Next sub coating is given to tablet, तो सब कोटिंग क्यों दे करते हैं, increase the bulk and the round of the edges, avoid deterioration due to microbial attack, prevent solubility in acidic medium to avoid stickiness. तो सब कोटिंग क्यों करते हैं, बल्क बढ़ाने के लिए, साइज बढ़ाने के लिए, and to round up the edges. Okay, next है colourants are added in the process of sugar coating in one of the following step. तो कलरेंट्स कब ऐड करेंगे, सील कोटिंग में, सब कोटिंग, सिरप कोटिंग या पॉलिशिंग। तो मैंने अभी आपको क्या बताया, कलरेंट्स कब ऐड करते हैं, सिरप कोटिंग वाली टाइम पे, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है dash is use to determine granules की डेंसिटी को डिटरमाइन करने के लिए, चिल्सोनेटर, बैरोमीटर, डायसना, मिक्सर या पिक्नोमीटर। तो इसके लिए पिक्नोमीटर, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है frictional force of loose powders can be measured by the dissolution, disintegration, angle of repose, uniformity of weight. तो frictional force of loose powders इसको मेजर करने के लिए एंगल ऑफ रिपोज यूज किया जाएगा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है in general the disintegration time of uncoated compress tablets. तो मैंने अभी आपको सारे सारे डिसइंटीग्रेशन टाइम रिवाइज कराए है ना। तो अनकोटेड टैबलेट्स के लिए क्या बताया, 45 मिनट्स, 60 मिनट्स, 15 या 30 मिनट्स। तो 15 मिनट्स होता है अनकोटेड टैबलेट्स के लिए, है ना, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। ओके, ये हमने अभी रिवाइज कर ही लिया। नेक्स्ट है unequal distribution of colour on the surface of tablet is known as. Tablet के डिफेक्ट बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Unequal distribution of colour on the surface of tablet is known as cracking, chipping, picking, mottling. Unequal distribution of colour on the surface of tablet is known as mottling. ये टैबलेट के डिफेक्ट के ऊपर क्वेश्चन है तो ये मोटलिंग हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है which of the following is true, इनमें से कौन सी बात सही है। देखिए cam tracks guide the movement of punches, तो पंचेस की मूवमेंट को गाइड करेंगे cam tracks. Turrets hold the upper and lower punch, die define the size and shape of tablet, punch is use to compress the granulation within the die या ओल। देखिए सारी बातें सही लिखी हुई है, ऑप्शन ई राइट हो जाएगा। ओके, तो अलग अलग टाइप से क्वेश्चन पूछे हुए थे, तो कैम ट्रैक्स का क्या रोल है, ट्यूरेट्स का क्या रोल है, तो मैंने सारे ना एक में कर दिया आपका। ओके, तो कैम ट्रैक्स क्या करेंगे, guide the movement of punches, turrets क्या करेंगे, होल्ड करेंगे अपर एंड लोअर पंच को, die define the size and shape of tablet, and punches क्या करते हैं, use to compress the granulation within the die. Okay, तो सारे सही लिखे हुए, ध्यान रखने इनको। नेक्स्ट है which defect in manufacturing of tablet occur when colour does not distribute evenly throughout the tablet. वही अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन कलर, थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज करा हुआ है, बाकी बात वही है, यही पूछा हुआ है। Unequal distribution of colour on the surface of tablet is known as capping and splitting, mottling, double impression, binding in the dry. तो क्या हो जाएगा, मॉटलिंग हो जाएगा, है ना।
नेक्स्ट है in film coating peeling is related to, तो आपके जो कोटिंग के भी डिफेक्ट होते हैं, है ना, तो उसमें फिल्म कोटिंग में पीलिंग किस रिलेटेड है? Large amount of film, unequal distribution of colour, logo, roughness of tablet surface. तो ये ना फिल्म से रिलेटेड होता है, लार्ज अमाउंट ऑफ फिल्म से, है ना। देखिए पीलिंग में क्या होता है, टैबलेट कोटिंग प्रॉब्लम होती है, जिसमें क्या होता है layer of film is peeled from the tablet surface, tablet की सरफेस से ना पील हो जाती है जो फिल्म के लिए फिल्म के लेयर होती है। Next which of the following is not tablet का डिफेक्ट कौन सा नहीं है, सिंपल पूछा हुआ है। चिपिंग होता है, फेज इन्वर्जन बताइए, डबल इंप्रेशन भी होता है, स्टिकिंग भी, तो फेज इन्वर्जन थोड़ा होता है टैबलेट्स में, है ना, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following defect is due to high viscous coating solution, तो कोटिंग वाला डिफेक्ट पूछा हुआ है, हाई विस्कस कोटिंग सोल्यूशन से कौन सा डिफेक्ट होगा, लैमिनेशन, ऑरेंज पील, क्रैकिंग या ब्लशिंग। तो ऑरेंज पील डिफेक्ट होता है, हाई जो विस्कस कोटिंग सोल्यूशन होता है उसकी वजह से आपका ऑरेंज पील डिफेक्ट हो जाएगा। ओके, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है migration of colour in tablet formulation is referred to as, तो कलर का माइग्रेशन को क्या बोलेंगे, वही हो गया मोटलिंग, पिकिंग, स्टिकिंग, कैपिंग। तो माइग्रेशन ऑफ कलर मतलब कि वही हो गया आपका unequal distribution of colour, mottling हो गया, वही सिंपल। देखिए मोटलिंग के ऊपर अलग अलग तरीके से क्वेश्चन पूछा हुआ है। ओके, तो एक बार डिफेक्ट देख लीजिए। कैपिंग में क्या होता है, पार्शियल और कंप्लीट सेपरेशन ऑफ टॉप और bottom of tablet from main body of the tablet, this is capping. Lamination, lamination का मतलब लेयर्स में टैबलेट का सेपरेट होना, है ना, एल से लैमिनेशन, एल से layer, separation of tablet into two or more distinct layer. Chipping, chipping मतलब कि क्या होता है, ब्रेकिंग ऑफ टैबलेट के एजेस ब्रेक हो जाते हैं। स्टिकिंग, स्टिकिंग का मतलब tablet adhere to die wall से टैबलेट चिपक जाती है, अडहेयर हो जाती है मतलब, है ना। पिकिंग, पिकिंग क्या होता है, small amount of material from a tablet is sticking to and being removed off from the tablet surface by punch face. फिर mottling, unequal distribution of colour on the surface of tablet is known as mottling. Okay, तो सारे टैबलेट्स के डिफेक्ट हैं, इनके ऊपर क्वेश्चन बनते हैं। और देखिए उड़ीसा में प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछा भी हुआ है, तो टैबलेट से आपके टोटल चार क्वेश्चन आ गए है ना प्रीवियस पेपर में। तो देखिए टैबलेट ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारा, टैबलेट्स के मतलब सूटिक्स में क्वेश्चन बनते हैं ना तो टैबलेट से तो आएंगे ही आएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है हमारा टैबलेट। ओके, देखिए separation of tablet into two or more distinct layer is called, तो लेयर में सेपरेट होना, लेयर एल से लेयर एल से लैमिनेशन, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। मोटलिंग, लैमिनेशन, कैपिंग या ब्रोकन, तो आपका लैमिनेशन हो जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट है चिपिंग रेफर्स टू, चिपिंग का मतलब है separation of tablet into two or more layers, lamination हो गया। रिमूवल ऑफ अपर और lower layer of tablet, removal of material from the edges, material stick on the punch surface. तो चिपिंग का मतलब क्या हो जाएगा, जो remove of material from the edges, option आपका सी हो जाएगा। ओके, बाकी लैमिनेशन, चिपिंग, स्टिकिंग, पिकिंग सब देख लिया आपने, है ना। मोटलिंग लैमिनेशन मतलब लेयर्स में सेपरेट हो रही है, चिपिंग का मतलब क्या टैबलेट के एजेस ब्रेक हो रही है, स्टिकिंग का मतलब डाइवोल से अडहेयर होगी, पिकिंग का मतलब क्या हो गया small amount of material from tablet is sticking to and being removed off from the tablet surface by punch face. Mottling वो आपका आपका हो गया unequal distribution of colour on the surface of tablet is known as mottling. फिर मोटलिंग का पूछ लिया, separation of tablet in two or more distinct layer, तो लैमिनेशन हो गया। Unequal distribution of colour on the tablet is known as mottling, option B. Separation of tablet tablet crown या rough texture of tablet, option B आपका क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है unequal distribution of colour on tablet with light and dark area standing out in a uniform surface is known as. वही देख लीजिए, देखिए कितने टाइप से क्वेश्चन अलग अलग एग्जाम में पूछा हुआ है, इतने इंपॉर्टेंट है टैबलेट्स के defect. Okay, unequal distribution of colour on the surface of tablet is known as, वही हमारा मॉटलिंग हो जाएगा, है ना, ऑप्शन ए हो जाएगा मॉटलिंग। बाकी कैपिंग, लैमिनेशन और पिकिंग दिया है आपको। जैसे material remove by the upper punch from the surface of tablet की सरफेस से जो अपर पंच के द्वारा जो मटेरियल रिमूव होता है, कैपिंग है, पिकिंग है, लैमिनेशन है, मोटलिंग है। तो ये हमने अभी देखा था ना, किसमें, पिकिंग में देखा था, है ना, ऑप्शन बी हो जाएगा पिकिंग हो जाएगा। नेक्स्ट है पार्शियल और कंप्लीट रिमूवल ऑफ टॉप और bottom of the tablet is known as. Top और bottom of the tablet from the main body of the tablet is, ये जो टॉप या bottom of the tablet remove होता है ना main body of the tablet से, तो ये आपका किसमें आता है, कैपिंग, पिकिंग, स्टिकिंग, चिपिंग, तो ये आपका कैपिंग में आता है। ओके, तो आपका आंसर हो जाएगा कैपिंग। ओके, तो यही वही दोबारा से डिफेक्ट लिख दिए, lamination, chipping, sticking, picking. Next है blooming a tablet coating defect characterised by. तो ब्लूमिंग में क्या होता है, coating become dull, detachment of coating from the surface of tablet, pits occur on the surface of tablet, volcanic like craters appear exposing the tablet surface. तो ब्लूमिंग जो है टैबलेट कोटिंग डिफेक्ट है, पहले तो ये बात। इसमें क्या होता है, coating become dull, coating dull हो जाती है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। ओके, बाकी क्रेटरिंग जो होता है ना, वोल्केनिक लाइक क्रेटर्स जो होता है, ये क्रेटरिंग में होता है। क्रेटरिंग क्या है, फिल्म कोटिंग डिफेक्ट है, जिसमें क्या होता है, volcanic like craters appear exposing tablet surface. Pitting में क्या होता है, pits occur in the surface of tablet core without any visible disruption of film coating. Blooming में क्या होता है, कोटिंग डल हो जाती है। ऑरेंज पील डिफेक्ट में क्या होता है, surface defect resulting in the film being rough and non glossy हो जाती है। इसमें ऑरेंज पील, जो ऑरेंज का पील होता है, ऑरेंज का छिलका होता है, उसके टाइप से हो जाता है इसमें। ओके, नेक्स्ट है adhesion of tablet material to a die wall, है ना, टैबलेट मटेरियल जो है डाई वॉल से एडहेयर हो रहा है। कौन सा डिफेक्ट में हुआ था, मॉटलिंग, पिकिंग, स्टिकिंग, कैपिंग। तो स्टिकिंग में होता है, स्टिकिंग मतलब चिपक जाना, है ना, ऑप्शन सी। तो टैबलेट मटेरियल जो है अडहेयर हो जाएगा डाई वॉल से, किसमें, स्टिकिंग में, ऑप्शन सी।
नेक्स्ट है पुअरली मैन्युफैक्चर्ड टैबलेट में है small pin holes on the tablet, इसे क्या कहेंगे? मॉटलिंग, पिकिंग, क्रैकिंग, लीचिंग। तो ये आपका पिन होल से पिकिंग याद रख लेना, ऑप्शन बी हो जाएगा पिकिंग। ओके, उसी इसरो में पूछा हुआ है ये। जैसे which of the following is true, तो कौन सी बात सही है? ओके, देखिए कॉज ऑफ चिपिंग, चिपिंग का कॉज बता रखा है excessive coating process. Cause of cracking is high internal stress in film. Cause of orange peel is poor spreading of sprayed droplets. Cause of blistering is overheating during spraying. या ऑल देखिए सारे ही सही लिखे हुए हैं, ऑप्शन आपका ई राइट हो जाएगा, ऑल। ओके, नेक्स्ट है enteric coated is given in order to, तो फिर से एंटेरिक कोटिंग टैबलेट के ऊपर ही पूछा हुआ है कि एंटेरिक कोटिंग क्यों प्रोवाइड कर रहे हैं। देखिए protect the medicament from atmospheric effect, ensure highest concentration of drug in the intestine, separate chemical और फिजिकल कंपेटिबल इनकम्पैटिबल इंग्रेडिएंट या prolong the duration of action. तो एंटेरिक कोटिंग क्यों कर रहे थे बताइए? Ensure highest concentration of drug in the intestine, है ना, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है inadequate spreading of film coating solution on tablet before drying cause sticking, picking, orange peel, cracking. तो ये हो जाएगा inadequate spreading of film coating solution on tablet before drying cause orange peel effect. Okay, option C. Next है lactose is the most widely used diluent in the tablet formulations में लैक्टोज जो है मोस्ट वाइडली यूज्ड डाइल्यूएंट होता है। However it is not used in one of the following. तो देखिए lactose most widely used diluent है, इसको कब यूज नहीं करेंगे? तो मैंने आपको बताया था, याद कीजिए, पायराजीनामाइड, आइबुप्रोफेन, सल्फास्टामाइड, आइसोनियाजिड। तो अमीन कंटेनिंग जो ड्रग्स होती है उनके साथ में लैक्टोज मिलियार्ड रिएक्शन करा देता है ना, डिस्कलरेशन ऑफ टैबलेट याद आया, आइसोनियाजिड हो जाएगी है ना, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है choose the diluent for a compressed tablet formulation. Diluent बता दीजिए, लैक्टोज, सुक्रोज, स्टार्च, टैल्क। तो सिंपल हमारा हो जाएगा कौन सा, लैक्टोज हो जाएगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है मिलियार्ड रिएक्शन क्या है अब देखिए, complexation of phenolic group with metal, dimerization between sulfhydryl group and oxygen, reaction of amine group with lactose leading to browning and discoloration. तो ये वाला सही हो जाएगा ना, ऑप्शन सी। बाकी interaction between alcohol and oxygen. तो मिलियार्ड रिएक्शन क्या होता है, अमीन ग्रुप वाली ड्रग्स जैसे आपकी आइसोनियाजिड हो गई, उसकी रिएक्शन है लैक्टोज के साथ में, जिससे क्या हो जाता है ब्राउनिंग एंड डिस्कलरेशन, और इसे हम मिलियार्ड रिएक्शन कहते हैं। नेक्स्ट है Maillard reaction in tablet formulation occur due to which of the following reasons. तो मिलियार्ड रिएक्शन का मिलियार्ड रिएक्शन का रीजन बताइए। Lactose react with amino group of drug in absence of metal stearates, lactose react with amino group of drug in presence of metal stearates, MCC microcrystalline cellulose react with basic group of drug. तो एमसीसी का तो है ही नहीं, काट दीजिए। क्रॉस कार्मिलोज का भी नहीं है, काट दीजिए। लैक्टोज के साथ में होती है, ऑप्शन बी हो जाएगा, lactose react with amino group of drug in presence of metal stearates. Okay, नेक्स्ट है मिलियार्ड रिएक्शन अकर बिटवीन, तो मिलियार्ड रिएक्शन किस किस के बीच में होती है? Hydrous lactose and amine, anhydrous lactose and amine, starch, देखिए स्टार्च का नहीं है, है ना, anhydrous lactose and phenol, phenol के साथ में भी नहीं होता। तो ये हाइड्रस लैक्टोज जो होता है और अमीन के बीच में होता है, अनहाइड्रस लैक्टोज जो होता है वो मिलियार्ड रिएक्शन शो नहीं करता, याद रखना है। ओके, नेक्स्ट है powder with angle of repose of 25 can be categorized as excellent, fair, passable, poor. तो एंगल ऑफ रिपोज अगर 25 होता है तो पाउडर का फ्लो किस टाइप का होगा? एक्सीलेंट होगा। ओके, कह रहे powder flow smoothly if angle of repose is 25 degree, powder does not flow properly if the angle of repose is more than 50 degree. Okay, next है dash are inert substance that are added along with medicament to prepare granules को बनाने के लिए मेडिकामेंट्स के साथ साथ में जो इनर्ट सब्सटेंस जो ऐड करते हैं उन्हें क्या कहेंगे? एक्सीपिएंट्स कहेंगे, कोटिंग मटेरियल्स कहेंगे, स्वीटनिंग एजेंट्स या एक्टिव इंग्रेडिएंट्स। तो ये हमारे एक्सीपिएंट्स होते हैं ना, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following does not decide the flow property of granules powders. Powders की फ्लो प्रॉपर्टीज के लिए जो है इसमें से कौन सा जो है फ्लो प्रॉपर्टीज ऑफ पाउडर्स को डिसाइड नहीं करता? Angle of repose, solubility, Hausner's ratio, Carr's index. तो आपका सोल्यूबिलिटी इसमें नहीं आएगा, बाकी angle of repose, Hausner's ratio और कार्स इंडेक्स जो है ये डिसाइड करेंगे फ्लो प्रॉपर्टी ऑफ पाउडर्स को। नेक्स्ट है for drug which are given as enteric coating tablet, तो ऐसी ड्रग जिनको एंटेरिक कोटेड टैबलेट्स के रूप में देना होता है उसके बारे में फॉलोइंग आर ट्रू एक्सेप्ट, एक को छोड़ के सारी बातें सही हैं। Drug which are destroyed in acidic medium of the stomach produce irritation in stomach, absorption take place in intestine, सारे सही हैं, बाकी एक्सेप्ट है तो early action of drug is required, ऐसा नहीं होता इसमें। ओके, आपसे आपका जो है डी राइट हो जाएगा। तो देख लीजिए आप एंटेरिक कोटिंग के बारे में सारी बातें इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। जो ऐसी ड्रग जो कह रहे हैं स्टमक के एसिडिक एनवायरनमेंट में डिस्ट्रॉय हो जाएंगी तो उसके लिए एंटेरिक कोटिंग करेंगे, जो स्टमक में इरिटेशन प्रोड्यूस करेंगे तो उसके लिए एंटेरिक कोटिंग करेंगे, एब्जॉर्प्शन जिनका इंटेस्टाइन में होगा या फिर लोकल एक्शन इंटेस्टाइन में रिक्वायर होगा तो उसके लिए हम एंटेरिक कोटिंग करेंगे, है ना। और पॉलीमर हमें पता ही है C A P, cellulose acetate, phthalate, या फिर और भी किसी में थैलेट आएगा तो समझ जाना एंटेरिक कोटिंग की बात हो रही है। Okay, next talc is used as glidant, तो टैल्क मैंने आपको बताया था कितनी परसेंट कंसंट्रेशन में एज अ ग्लाइडेंट यूज किया जाता है, फाइव परसेंट, है ना, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। Noyes Whitney equation is use to estimate, तो नॉइज विटनी इक्वेशन किसके लिए होता है? Surface area, solubility, dissolution rate to density, तो डिसोल्यूशन रेट के लिए होता है। बहुत बार नॉइज विटनी इक्वेशन का क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में रिपीट होता है। नेक्स्ट है Plating of punch is done by chromium, zinc, iron या ऑयल। तो इसके लिए क्रोमियम यूज करते हैं, प्लेटिंग ऑफ पंच के लिए chromium. Next which of the following is true about aspartame. जो सिंथेटिक स्वीटनर्स होते हैं ना आपके, जैसे हमने सैकरिन देखा है ना, एस्पार्टेम भी होता है। तो देखिए एस्पार्टेम के बारे में लिखा हुआ है lack of stability in presence of moisture, 200 times sweeter than sucrose, बहुत है नंद। देखिए दोनों बातें सही लिखी हुई है एस्पार्टेम के बारे में। ओके, तो देखिए lack of stability in presence of moisture और 200 times sweeter than sucrose होता है। जो हमने सैकरिन तो 500 times sweeter than sucrose देखा था, aspartame 200 times sweeter than sucrose होता है। ओके, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। तो ये हमारे हो गए टैबलेट्स के क्वेश्चंस जो हमने हंड्रेड प्लस मतलब कि वन फिफ्टी क्वेश्चंस हम लोगों ने जो है देख लिए टैबलेट्स के बारे में। ओके, तो अभी आप देख लेना कि आपके कितने क्या क्वेश्चंस इसमें बनते हैं। और एक क्वेश्चन जिसका आंसर हमेशा की तरह आप लोग देने वाले, बेंजो जो है कॉमनली यूज डाइलुएंट कौन सा है, benzoic acid, span, gum acacia, lactose. इसका आंसर आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर नए हैं तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.